Welcome to INEXT exam. आज है 5 January 2023 और 5 January 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। Pdf File आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 4 January को विश्व ब्रेल दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में दृष्टिबाधित लोगों के लिए ब्रेल के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 4 January को विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। अच्छा, ये जो ब्रेल लिपि होती है जो दृष्टिबाधित लोगों के लिए होती है, इसकी खोज लुइस ब्रेल ने की थी और इनकी जयंती होती है 4 January को, इसीलिए 4 January को ये विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। अच्छा, 1 January को वैश्विक परिवार दिवस मनाया गया था। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूं, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत पे ने सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो अभी भारत पे ने अपने अंतरिम सीईओ के रूप में नलिन नेगी को अपॉइंट किया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। ये है नलिन नेगी, ये अभी तक भारत पे के सीएफओ थे, यानी कि चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर। अब इनको अंतरिम सीईओ अपॉइंट कर दिया गया है। अच्छा, अभी पंकज मोहन ने भारतीय वायुसेना की पश्चिमी कमान संभाली है। उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिश्नर बन गई हैं लक्ष्मी सिंह। एमओआईएल के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक का पदभार अजीत सक्सेना ने ग्रहण किया है। और एयर इंडिया के कम लागत वाले एयरलाइन व्यवसाय का प्रमुख आलोक सिंह को नामित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अहमदाबाद दिल्ली संपर्क क्रांति एक्सप्रेस का नाम बदलकर क्या किया जाएगा? तो अहमदाबाद दिल्ली संपर्क क्रांति एक्सप्रेस का नाम अब अक्षरधाम एक्सप्रेस किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, अक्षरधाम एक्सप्रेस। एक्चुअल में बीएपीएस संस्थान के प्रमुख स्वामी महाराज का शताब्दी समारोह चल रहा है। इसी शताब्दी समारोह के सम्मान के लिए अब अहमदाबाद दिल्ली संपर्क क्रांति एक्सप्रेस का नाम अक्षरधाम एक्सप्रेस किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ गान नगाई उत्सव मनाया गया है? तो गान नगाई उत्सव ये अभी मणिपुर में मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, गान नगाई उत्सव ये एक तरह का प्रमुख फसल उत्सव होता है। ये फसल के मौसम के बाद मनाया जाता है और जेलियांग्रोंग समुदाय के द्वारा मणिपुर में से मनाया जाता है। अब मणिपुर, तो ये है मैप में मणिपुर। मणिपुर की कैपिटल क्या है? इम्फाल। मणिपुर के चीफ मिनिस्टर कौन है? एन बीरेन सिंह। और मणिपुर के गवर्नर कौन है? ला गणेशन। कौन है? ला गणेशन। अभी पूर्वोत्तर ओलंपिक खेलों में मणिपुर लगातार दूसरी बार टॉप पर रहा। अमूर फाल्कन फेस्टिवल का सातवां संस्करण मणिपुर में मनाया गया। इम्फाल में आम लोगों की शिकायतों के लिए सीएम द हैसी पोर्टल का शुभारंभ हुआ। खोंगजोम दिवस ये 23 अप्रैल को मणिपुर में मनाया गया। पूर्वोत्तर का सबसे ऊंचा राष्ट्रीय ध्वज जिसकी ऊंचाई 165 फीट है, ये मणिपुर के बिष्णुपुर जिले में फहराया गया। मणिपुर के मुख्यमंत्री ने कैच द रेन कैंपेन 2022 लॉन्च किया और लाई हरोबा त्योहार ये मणिपुर में मनाया जाता है। संगई महोत्सव ये भी मणिपुर में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री आवासीय भू अधिकार योजना शुरू की है? तो अभी मध्य प्रदेश सरकार ने मुख्यमंत्री आवासीय भू अधिकार योजना शुरू की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब ये क्या है? मुख्यमंत्री आवासीय भू अधिकार योजना। तो मध्य प्रदेश में ऐसे लोग जिनके पास खुद का अपना घर नहीं है, उन लोगों को गवर्नमेंट अब प्लॉट देगी और ये लगभग 600 स्क्वायर फीट का प्लॉट होगा। उस एरिया में अवेलेबल लैंड के हिसाब से प्लॉट का साइज कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन अप्रोक्स 600 स्क्वायर फीट का प्लॉट होगा और ये जो प्लॉट मिलेगा वो प्रधानमंत्री आवासीय योजना के हक में आएगा। अब मध्य प्रदेश, तो ये है मैप में मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? भोपाल, और भोपाल में है भोजताल। मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं शिवराज सिंह चौहान और मध्य प्रदेश के गवर्नर कौन है? मंगू भाई सी पटेल। अभी भारत के पहले और विश्व के दूसरी इन्फेंट्री संग्रहालय का उद्घाटन इंदौर में किया गया। मध्य प्रदेश सरकार ने पेसा कानून लागू किया है। भोपाल रेलवे स्टेशन को four star eight right station का प्रमाण पत्र मिला है। दुनिया की पहली वैदिक घड़ी उज्जैन में लगाई जाएगी और पांचवें Khelo India youth games Madhya Pradesh में आयोजित किए जाएंगे। अच्छा, मध्य प्रदेश की बात है तो मध्य प्रदेश में कान्हा, बांधवगढ़, माधव, संजय, पन्ना और सतपुड़ा नेशनल पार्क है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में देश में बेरोजगारी दर दिसंबर में बढ़कर कितने प्रतिशत पहुँच गई है? तो दिसंबर माह में बेरोजगारी दर बढ़कर 8.3 परसेंट पहुँच गई। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? तो अभी शिवा चौहान सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी बन गई। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं शिवा चौहान, ये दुनिया के सबसे ऊँचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में परिचालन के लिए तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने राजस्व पुलिस व्यवस्था को खत्म करने का फैसला किया है? तो अभी उत्तराखंड ने राजस्व पुलिस व्यवस्था को खत्म करने का फैसला किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब माइंड में जरूर क्लिक किया होगा कि राजस्व पुलिस व्यवस्था ये क्या होती है। आपने देखा होगा जनरली राज्य में सिर्फ एक पुलिस होती है, उस पुलिस को राज्य का गृह विभाग कंट्रोल करता है, जो राज्य का गृह मंत्रालय होता है वो कंट्रोल करता है। उत्तराखंड में क्या है, यहाँ राजस्व पुलिस भी होती है। उत्तराखंड में लगभग 1800 गाँव ऐसे हैं जहाँ पर राजस्व पुलिस की व्यवस्था थी। होता क्या है, पहाड़ों पर जनरली क्राइम कम होता था, पहले कम होता था, अब तो क्राइम वहां भी बढ़ गया है। तो वहां पे क्या किया जाता था, जैसे लेखपाल है, कानूनगो है, इन्हीं को पुलिस का हक दे दिया जाता था, यही पुलिस का काम करते थे। तो इस व्यवस्था को राजस्व पुलिस व्यवस्था कहते थे। और इन गांवों में, इन एरियाज में नॉर्मल जो पुलिस होती है वो नहीं होती थी। और अभी उत्तराखंड में आपको पता है जब अंकिता मर्डर केस हुआ उसके बाद से इस राजस्व पुलिस को हटाने की मांग चल रही थी। तो अब उत्तराखंड सरकार ने राजस्व पुलिस व्यवस्था को खत्म करने का फैसला किया है। अब ये जो 1800 गाँव हैं यहाँ भी उत्तराखंड की जो रेगुलर पुलिस है वही होगी। अब उत्तराखंड तो ये है मैप में उत्तराखंड। उत्तराखंड की कैपिटल क्या है? देहरादून। देहरादून विंटर कैपिटल है और गैरसैंण समर कैपिटल है। उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? पुष्कर सिंह धामी। और उत्तराखंड के गवर्नर कौन है? गुरमीत सिंह। अभी उत्तराखंड हाईकोर्ट को नैनीताल से हल्द्वानी शिफ्ट किया गया है। उत्तराखंड ने 9 नवंबर को अपना स्थापना दिवस मनाया है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने लखपति दीदी मेले का शुभारंभ किया है। उत्तराखंड के औली मिलिट्री स्टेशन में रक्षा मंत्री ने शस्त्र पूजन किया। रक्तदान अमृत महोत्सव में उत्तराखंड को दूसरा स्थान मिला है। और स्कूल स्वच्छता शिक्षा कार्यक्रम पहल ये उत्तराखंड ने शुरू की है। उत्तराखंड में जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है। ये भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है, सबसे पुराना है, इसीलिए इसका पूर्व नाम पूछा जाता है। इसका पूर्व नाम है हैली नेशनल पार्क। उत्तराखंड में फूलदेही त्योहार मनाया जाता है। उत्तराखंड में फूलों की घाटी है और हरेला पर्व भी उत्तराखंड में मनाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एचडीएफसी बैंक ने डिजिटल सेवाओं में बदलाव के लिए किसके साथ साझेदारी की है? तो अभी एचडीएफसी बैंक ने अपनी डिजिटल सेवाओं में बदलाव के लिए माइक्रोसॉफ्ट के साथ साझेदारी की। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब माइक्रोसॉफ्ट तो इसकी स्थापना कब हुई? 1975 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वॉशिंगटन डीसी में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? सत्या नडेला। अब एचडीएफसी बैंक इसकी स्थापना कब हुई? 1994 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? शशिधर जगदीशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा सियोल पुल का उद्घाटन किया है? तो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने अभी अरुणाचल प्रदेश में सियोल पुल का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इस पुल को बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने बनाया है। अब अरुणाचल प्रदेश में इसका उद्घाटन हुआ है तो यह है मैप में अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? पेमा खांडू। और अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर कौन है? Brigadier B D Mishra. अभी प्रधानमंत्री मोदी ने डोनी पोलो एयरपोर्ट का उद्घाटन ईटानगर में किया। अरुणाचल प्रदेश ने दुनिया की पहली ड्रोन मध्यस्थता पशुधन टीकाकरण सेवा शुरू की। अरुणाचल प्रदेश में बालोंग मेले का आयोजन किया गया और पूर्वोत्तर का पहला एक्वा पार्क अरुणाचल प्रदेश में स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा राष्ट्रीय जल और स्वच्छता संस्थान का उद्घाटन किया है? तो प्रधानमंत्री मोदी ने अभी कोलकाता में राष्ट्रीय जल और स्वच्छता संस्थान का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मटिया बाग हवा महल का अधिग्रहण किया है? तो अभी असम सरकार ने मटिया बाग हवा महल का अधिग्रहण किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। असम के धुबरी जिले में गौरीपुर शाही परिवार के ऐतिहासिक मटिया बाग हवा महल को एक विरासत स्थल के रूप में संरक्षित करने के लिए असम सरकार ने अधिग्रहित किया है। अब असम तो ये है मैप में असम। असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। असम के चीफ मिनिस्टर कौन है? हेमंता बिस्वा शर्मा। और असम के गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। अच्छा, अभी असम के मंत्रिमंडल ने सफाई कर्मचारी आयोग बनाने के लिए विधेयक को मंजूरी दी। पूर्वोत्तर के पहले यूनानी चिकित्सा क्षेत्रीय केंद्र का उद्घाटन असम के सिलचर में किया गया। असम के मुख्यमंत्री ने बाजरा मिशन की शुरुआत की।
ट्रीज बियॉन्ड फॉरेस्ट कार्यक्रम ये असम में शुरू हुआ। कट्टी बिहू त्योहार ये असम में मनाया गया। असम में कट्टी बिहू, बगुरुम्बा, भूरताल और झुमुर ये त्योहार मनाए जाते हैं। असम में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? काजीरंगा, मानस, ओरंग, डिब्रू सैखोवा, रायमोना और देहिंग पटकई ये असम के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रपति मुर्मू ने कहा संविधान उद्यान का उद्घाटन किया? तो राष्ट्रपति मुर्मू ने अभी जयपुर में संविधान उद्यान का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। संविधान उद्यान, मयूर स्तंभ, राष्ट्रीय ध्वज स्तंभ, महात्मा गांधी और महाराणा प्रताप की प्रतिमाओं का उद्घाटन राष्ट्रपति मुर्मू ने अभी जयपुर में किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने यूएई आधारित कंपनियों के साथ 18,590 करोड़ रुपए के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने यूएई आधारित कंपनियों के साथ 18,590 करोड़ रुपए के समझौते पर हस्ताक्षर किए। तो उस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब उत्तर प्रदेश, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ और उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौच, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। अभी उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिश्नर लक्ष्मी सिंह बनी है। उत्तर प्रदेश सरकार ने रामायण और महाभारत सर्किट बनाने का निर्णय लिया है। 2023 खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की मेजबानी उत्तर प्रदेश करेगा और उत्तर प्रदेश सरकार ने मथुरा वृंदावन को 2041 तक कार्बन न्यूट्रल टूरिस्ट डेस्टिनेशन बनाने की घोषणा की है। उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में साड़ी महोत्सव विरासत कहाँ शुरू हुआ है? तो एक साड़ी महोत्सव विरासत ये अभी नई दिल्ली में शुरू हुआ। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में भारत के अठहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो कौस्तुभ चटर्जी अभी भारत के अठहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते।
अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में विंटेज वाहनों के लिए अलग पंजीकरण करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.